All Our Dreams Can Come True If We Have The Courage Of Pursue Them Welcome To भायाजी एजुकेशन Friends, Today We Will Discuss About Number Of Telling Zeros आज हम जानेंगे जहां बिभिन प्रकार की संख्याओं का गोवन्फन करते हैं तो उनके यंत में कितने जीरो आते हैं तो आएए देखते हैं फिरस जैसे आपके सामने ये कुश्यन लिखा है और आपको इसमें कह दिया जाए कि जो है इसमें लाश्ट में कितने जीरो आएंगे यानि दो गुणा पांच करोगे तो अंत में कितने जीरो आएंगे जब दो गुणा पांच करेंगे तो इदर आजाएगा टैन अंत में 0 आया 1 अब 4 गुणा 5 करेंगे तो इसके अंत में कितने 0 आया 4 पंच 20 या अंत में 0 आया 1 6 का गुणा 5 में करेंगे तो कितना आएगा 6 गुणा 5 यानी 30 अंत में 0 आया 1 निर इन इंक कोश्ट्टल करे अपने बता दिया इसको कि अंत में जो है जीरू आएगा लेकिन अगर आपसे कुश्ट्ट्ट कर दिये ये निर तीन गुणा चार गुणा नौ। गुणा 25 गुणा 125 इंद आपका है और आपसे पूछ दिया जाए कि इसके अंत में जो है कितने 0 होंगे तब आप क्या करेंगे तो घबरानेक जरूत नहीं है बिलकुल बड़ी आसानी से solve करेंगे इसको हम देखते हैं एक बात आप अच्छे से जान लो कि भाई 0 बनता कैसे है यानि 0 का ओर्जिन कैसे होता है तो जब हम पांच में किसी समसंख्या का गोड़ा करते है 5 में जो हम किसी even number का multiply करते हैं तो 0 का ओर्जिन होता है suppose 5 into 4 कितना हुआ 20 यानि 0 आया लाश्ट में अगर हम इसको 5 into 3 कर दें तो 0 नहीं आएगा यानि 5 into 3 15 यानि लाश्ट में 0 नहीं आएगा 5 into 2 कर दें तो लाश्ट में 0 आएगा कोई भी even number ले ले हम 5 से multiply कर दें किसी भी even number का तो लाश्ट में 0 आजाएगा suppose 5 से multiply करते हैं 12 का तो 60 यानि लाश्ट में 0 आगया तो इतनी बात आप समझ गए होगे कि किसी भी even numbers का multiply जो हम 5 से करते हैं तो हमें 0 प्राप्त होता है अब बात करें कि 0 हम निकालेंगे कैसे तो even number अगर देखा जाए तो सारे even number को हम किसके factor में change कर सकते हैं suppose यह आपका 4 है तो 4 को हम 2 into 2 लिख सकते हैं आपको 6 अगर दे दिया जाए तो 6 को भी हम minimum 2 into 3 लिख सकते हैं अगर 8 दे दिया जाए आपको 8 को हम लिख सकते हैं 2 into 2 into 2 तो कहने का तात्पर यह है कि अगर even numbers को हम minimize कर ले even number को minimize कर ले तो हमें क्या मिलेगा 2 मिलेगा यानि finally हम कह सकते हैं कि जा हम 5 में 2 का multiply करेंगे तो हमें 0 मिलेगा तो इसके लिए क्या करेंगे हम 5 and 2 को count करेंगे suppose इस question में हम देखेंगे कि कितने 5 आ रहे हैं और कितने 2 आ रहे हैं जितने pair होंगे 5 और 2 के उतने ही 0 आएंगे क्योंकि 5 and 2 का एक pair मिलके हमें 1 0 देगा ओके फ्रेंट्स 5 and 2 का एक pair जो है मिलके हमें 1 0 देगा तो total pair हम count कर लेंगे 5 and 2 के जितने भी pair होंगे उतने 0 आएंगे तो आई देखते हैं इस question को solve करते हैं इज़र हम 2 देखते हैं 2 को count करते हैं कि 2 जो है कितनी बार आया है इसमें तो 2 को हम देखेंगे तो 1 ये हो गया यानि 1 ये हो गया अउसके बार 4 को हम क्या लख सकते हैं 2 into 2 4 में 2 आया 2 times इसके बार 9 में 2 नहीं आएगा 25 में 2 नहीं आएगा 125 में 2 नहीं आएगा 8 में 2 आएगा तो 8 में 2 कतनी बार आएगा 2 into 2 into 2 then 1 13 2 17 and 3 19 में 2 भी नहीं आएगा तो 2 को हमने count कर लिया अब देखते हैं 5 5 को count करेंगे 5 को count करेंगे तो 5 देखते हैं इदर तो 5 आएगा नहीं 25 में 5 आएगा 25 में कितनी बार 5 आएगा 5 इंटू 5 लिख सकते हैं 5 इंटू 5 लिख सकते हैं 125 अब 125 में भी 5 आएगा 125 में 5 कितनी बार आएगा 125 में 5 5 into 5 into 5 यहनि 3 बार 5 आएगा और इदर जो है 5 का एक भी multiple नहीं है तो इदर एक भी 5 नहीं आएगा तो हमने 2 count कर लिया और 5 count कर लिया 2 कितनी टाम्स हाया है आपका 1 2 3 4 5 6 राय आपका 1 2 3 4 5 यह 5 टाम्स हाया तो और पांच के pair बनाएगे हम यह त्लिए फाइब का पेर बनाएगे तो एकgend प्यार हो गया सब दो प्यार होyen तीकर यह चोथा यह और यह आपका पूगा प्शसे कोई लेन धने नहीं जार थिकन तो पांच प्यार बन गया है या यानि कि फांच गुणादर करेंगे तो आपका इद टेन तो तो इस नमबर का मल्टिप्लाई करेंगे तो इस नमबर के अंत में जो है जीरो की संख्या होगी जीरो zooming अ करना किया हमने तु और 5 को देखना है और 5 को देखेंगे तने 2 ओर 5 के पिरियर बनाएंगे जितने पियर हो उतने 0 जाने अंटर सिरे आगे एक स्मस्ट्रोन और देंगे आंगे इन्टो 8 इन्टो 25 इन्टो 16 इन्टो 6401 इस question को मतलब आपको बताना है कि इसके end में जो है जब इसका इन सारी संख्याओं का multiply करवा दिया जाए तो इसके last में कितने 0 आएंगे यह आपको बताना है तो कैसे solve करेंगे इसको मैंने आपको बताया कि 2 और 5 जो है count कर लेंगे total pair जितने बनेंगे उतने 0 लाश्ट में आ जाएंगे तो आपने इस question से conclusion निकाला कि total pair वही बनेंगे जिसकी संख्या minimum होगी यानि 2 और 5 में जिसकी संख्या minimum होगी वही उतने ही pair बनेंगे क्योंकि इदर जैसे 2 आपका 6 था 2 जो है आपका 6 टाइम आया था और 5 जो है 5 टाइम आया था तो पेर अगर देखे जाए तो 5 पेर ही बनेंगे यह जो 2 है आपका यह extra बच जाएगा तो पेर की बात की जाए तो minimum संख्या ही पेर बनाएगी यानि 2 और 5 में जो कम बार आया होगा उतने ही पेर बनेंगे तो इस question को देखते हम अब इस question को हम देख रहे हैं तो 4 into 8 into 25 into 16 into 64 into 86 so on अच्छा इसमें एक चीज़ अफजर्ब कर सकते हो आप कि इसमें देखो 2 आपका 4 में भी आएगा 8 में भी आएगा 16 में भी आएगा 64 में भी आएगा 86 में भी आएगा है ना तो और जबकि 5 की बात की जाए 5 की बात की जाए तो 5 जो आपका 25 में आएगा 125 में आएगा इसके अलावा आपका 5 कहीं नहीं आएगा तो आपने यहां से एक conclusion आप निकाल सकते हो बड़ी आसानी से क्या कि 5 जो है यहां minimum आएगा यानि 5 की संख्या जो है 2 की अपेक्ष जो है कम होगी तो हम इदर निकालेंगे केवल 5 निकाल लेंगे तो मैंने आपको बता है कि जिसकी संख्या minimum होगी उतने ही सून आ जाएंगे 5 निकालेंगे तो 25 में दो 5 हो जाएंगे 5 इंटू 5 ओके और 125 का जो हम multiply कराएंगे 5 इसको जो है 5 के factor में तोड़ेंगे तो इसमे 35 आ जाएंगे आपके 5 इंटू 5 इंटू 5 ओके फ्रेंड्स तो टोटल 5 कितने होगे 12345 यानि इसके लाश्ट में जो है 50 आएंगे अब आप यह कहोगे कि यहां आपने 2 क्यों नहीं लिखा सर तो जो है इसलिए नहीं लिखा क्योंकि हमें पता है कि 2 की संख्या जो है 5 से maximum हो होगी और मैंने आपको बताया है कि प्यर उतने ही वनेंगे जिसकी संख्या मिनमम होगी और जो होगी ओके तो 5 जो है आपका 5 टाइम्स आया तो इस संख्या का जो हम मल्टिप्लाई कराएंगे तो इस संख्या के अंत में जो है टोटल 0 कितने होंगे 5 होंगे understand now next question साब के सा 2 into 3 into 4 so up to 125 एक से लेकर 125 तक की संख्या का आपको गुरंफल दिया गया है और आपको बताना है कि इसके अंत में जो है कितने 0 होंगे तो इसको कैसे सल्व करेंगे एक से लेकर 125 तक की संख्या का गुरंफल दिया गया है इस question को हम ऐसे भी लिख सकते है 125 factorial का मतलब होता है एक जानाम से 125 तक की संख्या का गुरंफल फैक्टोरियल को जो हम ऐसे भी राइट कर सकते हैं 125 factorial इसका मतलब भी 125 फैक्टोरियल होगा तो एक से लेकर 125 तक की संख्या की गुरंफल के अंत में आपको 0 बताना है तो आप कैसे बताऊगे तो आईए देखते इस question को सल्व करते है suppose आपने जो है एक से लेकर 125 तक की संख्याओं का गुरंफल किया तो उसमें हमें सबसे पहले क्या find करना है कि 2 कितनी बार आएंगे और 5 कितनी बार आएंगे तो जो हम इसको observe करेंगे एक से लेकर 125 तक की संख्याओं को जो हम observe करेंगे तो हम पाएंगे कि 5 की अपेच्छा जो है 2 ज्यादा बार आया हुआ है suppose एक से लेकर 10 तक की संख्याओं हम लेते हैं इसमें 1 into 2 into 3 into 4 into 5 into 6 into 7 into 8 into 9 9 into 10 okay friends अगर हम इसे 2 को observe कर रहें 2 को observe कर रहें तो एक 2 आपका यह हो गया और इसमें 2 2 हो जाएंगे आपके 4 में एक 2 आपका इदर से निकलेगा and 3 2 आपके इदर से निकलेगे और एक 2 आपका इदर से आएगा total 2 अगर count किये जाएं तो total 2 आपके हो जाएंगे 1 3 4 7 8 8 हो जाएंगे जब कि हम 5 को अगर count करें इसमें तो 5 कितने हो जाएंगे 5 5 अगर देखें तो 5 कितने हो जाएंगे 1 and 8 5 आपके इदर से निकलेगा 2 ठीक है तो total 5 कितने हो जाएंगे 2 तो यहां से हमने conclusion क्या निकाला कि जब 1 से 10 तक की संख्याओं का गोडनफल करेंगे हम तो 5 जो है कम बार आएगा यानि जब इसके पेर बनाएंगे तो इसके दो पेर से तो यानि 2 और 5 के पेर बनाएंगे जो हम 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2 एट टाइमस आएगा यह एट टाइमस जब यह 5 को हम करेंगे 5 इंटू 5 पेर बनेगा आपका यह and यह तो 0 कितने होंगे 20 होंगे ओके तो पेर ही हमें 0 देता है तो minimum हमने देखा कि 5 कम बार आ हाईगा इसमें को आप मेस्नू करने की जरूत नहीं है क्योंकि minimum हम देख लेंगे minimum 5 ज़ो है और 5 कम बार आएगा तो 5 हम कांट करेंगे 5 कितनी बार आएगा अब बात यह है कि 5 हम कैसे कांट करेंगे तो 5 को운데 टक्त्स करेंगे 125 125 में 5 का débार करेंगे कितना आएगा 25 ओके अब 25 आएगा जो संख्या इदर आएगी उसमें फिर से 5 का डिवाइड करेंगे कितना आएगा 5 ओके अब जो संख्या इदर आएगी 5 आया तो 5 में हमने फिर से 5 का डिवाइड किया यानि 1 तो टोटल 5 काउंट करने के लिए क्या करेंगे 125 है तो 125 में 5 का भाग देंगे 25 जो संख्या आई उसका फिर 5 में भाग देंगे तब तक देते रहेंगे जब तक जो है हर जो है यानि 5 जो है हर जो है अंस से बड़ा ना आ जाए ओके तो टोटल 5 काउंट कर लेंगे टोटल 5 कितने हुए यहां 25 प्लस 5 प्लस 3 यहने टोटल 5 हो गए 31 ओके 31 तो आपका डिरेकली आप इसका अंसर लिख सकते हो कि एक से लेकर 125 तक की संख्याओं का जब गुडन फल करेंगे तो इसके अं सब्सक्राइब करेंगे तो इसके लिए क्या करेंगे तो इसके लिए क्या करेंगे 5 ज्यादा कम बार आएगा तो 5 यानि 1000 का जो है 5 से डिवाइड करेंगे कितना आएगा 200 अब 200 में फिर से 5 का डिवाइड करेंगे 40 में फिर से 5 का डिवाइड करेंगे तो 5 हम डिवाइड करेंगे तो यानि 5 का डिवाइड करेंगे यानि 5 जो हम डिवाइड करेंगा तो या जो आपको इसमें कैसे हम कैसे काउंट करेंगे टोटल फाइव हम कैसे काउंट करेंगे तो टोटल फाइव काउंट करने के लिए हम तब तक जो है पांच का भाग करते जाएंगे जब तक जो है तक कि संख्याओं का जब गुडनफल करेंगे हम तो दो कितनी बार आएगा ओके तो इसके लिए भी हम क्या करेंगे फिर दो का डिवाइड करेंगे हम इदर आएगा 500 और 500 में फिर से 2 का डिवाइड करेंगे इदर आएगा 250 में फिर से 2 का डिवाइड करेंगे तो इदर आए को हम एड़ कर लेंगे जो भी इदार आएगा उतने जो है उतनी बार जो है तू आएगा अड़ेस्टेंड तो इस कुश्चन को आप समझ गए होगे अगर जो है नेक्ट कुश्चन देखते हैं अपकी सामें के कुश्चन लिखा हुआ है 50 फैक्टोरियल इंटू 75 फैक्टोर करेंगे तो इसमें किबार आएगा तो इसको पार जाना है कि इसमें बार तो पार के लिए क्लिए क् escolet मिडाय करेंगे तो इदार अएगा 10 हौके और जब हम 10 में 5 के डिवाइड करेंगे तो इदर आएगा TWO वोके इसके बाद तो डिवाइड होगा नहीं तो टोटल जो है 5 कितने हुए इदर 12,5 हुए 12,5 हुए आप जब 75 में 5 को काउंट करेंगे हम 75 में 5 को काउंट करेंगे 75 डिवाइड वाइड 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 इदर आएगा 5 बन जब 5 और 5 जा 25 15 में 5 का डिवाइड करेंगे तो 3 यानि टोटल कितना हुआ 18 यानि 50 फेक्टोरियल में 12,0 आएगे और 75 फेक्टोरियल में 18,0 आएगे जब दोनों को एड कर देंगे इनको तो 18 प्लस 12,12 प्लस 18 हो जाएगा 20, sorry 30, 30 यानि 50 फेक्टोरियल मल्टिप्लाइड वाइ 75 फेक्टोरियल तो इसके लाश्ट में 0 जो है कितने आएगे 30,0 आएगे अब एक कुश्चन और देख लेते हम सबोर्थ आपसे क्या दिया जाए कि 10 to the power 64 प्लस 10 to the power 50 इसके लाश्ट में कितने 0 आएगे ठीक है तो इसके लाश्ट में कितने 0 आएगे तो इसको कैसे सलुक पर रहेंगे देखते हैं इदर हमने देखा कि 10 to the power 50 जो इदर से common आ रहा है 10 to the power 50 जो इदर से common ले लेगे 10 to the power 50 जब common लेंगे तो 10 to the power 14 होगा इदर 14 होगा प्लस 1 आ जाएगा तो इसमें एक चीज हमने नोटिस कि 10 to the power 14 तो 0 दे रहा है लेकिन जब हम उसमें 1 एड कर देंगे जब 10 to the power 14 में वन एड़ कर देंगे तो लास्ट में वन आ जाएगा यह यह जो जिरो नहीं रहेगा तो कंक्लूजन क्या निकला 10 to the power सपोर्ज जैसे हमने इदर 10 जो है लिया और 10 में वन एड़ कर दिया हमने वनएड कर दिया तो लाशट में कितना हो गया 11 हो गया तो इसमें जब वनएड कर देंगे तो लाश्ट में जहें वन आजाएगा तो जीरो नहीं हो गालाश्ट में कि 10 to the power 50 10 to the power 50 का मतलब क्या हुआ कि 10 का multiply 50 times 10 का multiply 50 times करेंगे तो लास्ट में 0 कितने आएंगे 50 आएंगे ओके तो finally आपने conclusion कहने काला कि इस टाइप का कभी आपको question जो है देखने को मिल जाए तो आपको करना क्या है कि पावर को लेने लेना है और जो मिनममपावर होगी सपोरिए 10 to the power 64 और टेन 10 to the power 50 है तो मिनमम पावर इदर क्या है 10 to the power 50 ही आपका जो है फाइनल अंसर होगा है यह जो है 50 0 आएंगे यह संख्या के लास्ट में जो है कितने 0 आएंगे 50 0 आएंगे ओके फेर्स नाव एक कुश्चन और देख लेते हैं 10 to the power 64 multiply by 10 to the power 16 तो इसके लास्ट में कितने 0 आएंगे तो इसको solve करने के लिए हम क्या करेंगे इसको write कर सकते है 10 to the power 8 to the power 8 ओके और इसको क्या write कर सकते है 10 to the power 8 to the power 2 ओके एक formula आपने जो है rate किया होगा a to the power m a to the power m into a to the power n यानि जब base सेम होता है यानि base जो है ये है base जब सेम होता है तो power का हम क्या कर देते हैं base अगर सेम हो और numbers जो है multiplied में given हो तो हम power का क्या करते है add कर देते है यानि a to the power m plus n हो जाता है तो इदर base से में 10 to the power 8 और 10 to the power 8 दोनों का base हो गया तो इसमें हम क्या करेंगे 10 to the power 8 और जो है इन power को add कर देंगे आपस में तो 8 plus 2 यहनि क्या आया 10 to the power 8 to the power 10 ओके 10 का multiply 8 में हो जाएगा तो final आएगा आपका 10 to the power 80 power 80 है 10 की power 80 है तो लास्ट में कितने 0 आएंगे लास्ट में जो है 80 0 आजाएंगे इसके ओके फ्रेंट्स यहनि 10 to the power 64 into 10 to the power 16 का जावा आप करोगे तो इसके लास्ट में कितने 0 आएंगे 80 0 आएंगे ओके फ्रेंट्स यह कुश्चन जो है आप आसानी समझ गये होगे उम्मीद है कि यह टॉपिक जो है आपको आसानी समझ में आ गया होगा फ्रेंट्स जहां तक मेरा मानना है कि एक अच्छा टीचर वही होता है जो अपने अंदर एक इस्टुडेंट को भी जिन्दा रखता है I am also a student because I learn from you in my routine life so I can understand your feelings your problems your physical very well so always keep smiling friends with your work मिट ये नच्ट वीडियो, थैंक यू और वेस्ट अब लुक